नमस्कार आप देख रहे हैं BBM News राजस्थान और संड़ स्पेशर में आपका स्वागत करती हूँ आई बात करेंगे राश्ट्री मिलिटर स्कूल के बारे में जहां हमारे प्रधान संपाजक गोपेश पचोरी जी ने भी राश्टी मिलिटर स्कूल के बारे में कुछ खास बात चीज़ दिखी है लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें कि उनके द्वारा बताया गया है कि धोलपुर रियासत के राजा उदेभान सिंग के अध्भुत पच्चिकारी और कुशल वास्तुकला से निर्मेत इस शांदार के सरबाग महल में इस विद्यालिक अशुभारं किया गया था वर्ष 1962 में इसे 99 वर्ष के लिज़ पर रक्षा मंत्राले को सोबा गया था इस भवन की अनोखी पच्चिकारी कलात्मक स्वन जड़ित चित्रकारी जो की छतो पर की गई है और इस भवन में इसे ठंडा रखने के लिए प्राचीन सिस्टम भी लगा हुआ है इस प्रकार सभी सुख सुधाव से ये परिपूल या भवन राष्ट्य मिलिटरी स्कूल का एकेडमिक केंपस बना हो है जो आज भी चल रहा है मुख्य सड़क की दूसरे तरफ राष्ट्य मिलिटरी स्कूल का नया केंपस निर्मित किया गया है जहां रेजिडेंशल हस्ट आपको ये भी बता देए कि कि सर बाग के रेजिडेंशिल प्रामगन के नीचे स्थित इंडिया जील है जो पूरा भर जाने पर भारत के नक्षी की तरह दिखाई देता है और ये बहुत ही अधुद है आए आपको लिए चलते हैं सिधा यहां के प्राच्वारिल एफ्टिनेंट करणल शाम कृष्णा जी के पास जहां उनकी है जोबानी आपको सुनवाते हैं कि इस स्कूल की क्या मान्यताय हैं क्या सकी स्पेशलिटी हैं और किस तरह की की यहां करण नकाशी देखने बने देख नमस्कार दोस्तों आज बीविएऑंचैनल राजस्थान के साथ राश्ट्री मिलिट्री स्कूल द्वाल्पुर के प्रंसीपल स्रिमान स्यांप्रस्थ。 करनल स्यांप्रस advice यह हमारे साथ जेश के अनेक महत्रफुन पदों पर काम कर रहे हैं स्रीमान लेटिन्ट करनल श्यांकुस जी से हम आज पूरी जान करे लेंगे, ज़ने बाद सबसे पहले सबको नमस्कार प्रणाम और राम नावर्मी है आज राम नावर्मी का भीशिप कामना है और अफकोस हम सबको पता है अभी pandemic situation बहुत स्यादा हो रखा है इंडिया में और अलिवन दोलपूर में भी हमारा के COVID-19 है उसका situation अपना अच्छा नहीं है तो health is the most important thing तो हम सब अबना health का ध्यान रख ले और mask पहन ले और government का rules and regulation है वो हमेशा follow करना है तो उसी में कोई भी dilute करोगे तो हमारा कुद का self के लिए और health के लिए आनिकार है तो वो सबसे important चीज़ है अजकल का जमाने में जब हम आरमास दोल्पूर के बारे में बाद करें लाश्व मेंस्ता लॉडपूर हर ने स्टावना हो था तो ने ये स्टावना वाने के टाइम पर यहां पर और छोटा एक स्कूल था जब रूम राजा महराना उदेवान सिंभ से जब रूम को केसलबाग पालस जो मिला है। वो 1962 में मिन्स्ट्रि ओफ डिफेंस को भूल है, राजास्तन जेवन में देविया। उस समय एक छोटा सा केजी स्कूर के तोर गई यहां पे स्थाथ शुरू हुआ तो इस समय हमारे सबसे फांदिंग फादर हम बोलता है लफन करनल कैल काई अर्मी एजुकेशन कॉर का है तो 1962 से उसने अपना रस्पोंसिबिल्टी खूब समया और इस इंस्टूशन को आज जो देख रहे हैं इस स्तिधी में पहुंचाने के लिए बहुत मौत भूल पाग लिए तो उससमें जो आर्मस का इनिशियेशन जो बिगिनिंग है जो शुडवात है वो है वो एक्शली क्या है कि किंग जोर्च सिक्स के नाम पर माना जाता है जितना भी हमरे जो इंस्टूशन है वहां पर जो बच्चे से पड़के निकल जाते है उनों को हम जोर्चियन बोलता है जो हमरे जो अभी का जो अभी का जो एलिसबत है जो इसका जो पादर है किंग जॉन 6 है किंग जॉन 6 ने ही सबसे पहले इत्या में 1925 में जलंदर ने जो बीडिशन के बाद इसके बाद वोचे सो पचीस में 1925 में वो फिर जा के आरमस्चैल के नाम पे चेंज हो गया इन हिमाजल परदेश चला गया तो कि उर प्री इंडिपेंडेंट था निइंटीफ़टीफाइड उसके बाद निइंटी-टर्टीमें दूसरा ही स्कूल पर जो गया। उसके बाद नाइंटी थैटी में अजमिर आया था उसके बाद वेल्गा, बाद बंडू और पोस्ट इंडिपेंड़ने नाइंटी थैवन के बाद जो हुआ था वो सिर्फ आरमस दोड़पूर है। तो बाकी चारों आरमस है, वो प्री इंडिपेंडनेंस आरमस दोड़पूर है। यह हमारा यहां का जो मौटिवेशन अबर मानूप मानता है हम लोग, यह राजा का उस समय का एक बड़ा बॉर आज पिल हमने इसको तोड़ा चेंज कराके इसको मदल के हमने एक सबको मौटिवेट करने की एक बड़ा बना दिया। गैलरी बताते हमें। जब स्कूल शुडू हुआ तो समय जो ग्रावनिमेंट अफ इंडिया है। हमें यह उदाफा तो कैसरभाग पहले होता है हमें। यह पूरा का पूरा हमें दे दिया था है लीज पे। तो नाइटी ने इसका जिए सोगा तो लीज पे दे लिया। और मिनस्ट्री आफ लिफेक्स कि जो रच्छा मंद्राले वो जीज भीडे बिए और एक मिलिटरी स्कूल को शरुआत करने के अभडेगे। इसके बाद हमेरी उसनामें खेया तो हमेरी उसनामें प्रच्छामन की जिए जैए लिए खेग। तो यह हमें जजा है जा दे जिए उसके बाद क्या हएा कि देरे देरे बहוד सारे यहां रिजनज के बाहर कि बच्चे यहां से हम यह का बच्छों को दों को magic और स्टुड़ें नहीं बोले, catak教 6. क्योंकि यहां पर NCC के तरफ एक फाउजी का जो ट्रेनी है उसी स्टैल में ही हम बच्छं को यहां पर हर चीज सिखाता है चाहे सुबह उड़के उन्नों को पीडी हो, फिसीकल एकसरसाईस हो उसके बाद जो उन्नों का जो कैड़क मिस है, जो खाने का जो एरिया है वहाँ जाके और लोग अपना पना नास्ता करने के बाद वो स्कूल के तरफ आजाता है स्टूल में तिन्हों का पढ़ाई होता है पढ़ाई के बाद ओ दुबारा जाके लुपर का खाना उसके बाद उन्हों को फोड़ा सा उस्ट टाइम मिल जाता है उसके बाद उन्हों को शाम को खेल खुदने का अगलग स्पोर्ट्स एंड गेम्स में पार्सिपेट करने का टाइम इल जाता है उसके बाद उन्हों को पड़ाई के लिए अलग टाइम हम डेडिकेट करता है सुबह पांच बजे से लेके रात को साड़े दस बजे तर एक बच्चे पूरा अंडर मोनिटरिंग चलता है मोनिटरिंग मींज हमेशा वो टीचर्स के अंडर मैं रहता है और हम उसके पीछे रहता है ताकि वो बच्चे सही सलामत अच्छा एक देश का अच्छा नागरीपने और देश के लिए अच्छा प्रोटक्टिव सितिसन बने मींज बिलकुल ओड़ के लिए आगे बढ़े क पुरा सप्षेयों के बिना के बिना के चली जाता है तो पुरा कप वोया इंडियन आर्मी के नीचे है जो बारे दिये थल सेना है उसी के नीचे ही हम काम करता है चाहे हमारा यहाँ पर जो बच्चे है इसमें 75 पर संदेज तो पुरा जो हमारे जो आर्मी नेवी और एफोस है भारदी यह सेना हों का जवान का बच्चे आच्छा जाद आता है जाद आता है तो क्योंकि जवानों का बच्चे है आगे वुए तोड़ा सा अच्छा पढ़ाई करके उनलों को मेंन लाइन लाइन में लेकर आना जो अच्छा प्रशिशन लेकर और उनलों को अच्छा नागरिग बनाना और अच्छा बना के उनलों को NDA के लिए तेयरी कर लेगा जो नैशनल डिफेंस अकैडमी जो पूने में उसी के लिए तैयरी करने का ही मेन हमस्साथ इस एंस्ट्शूशन तो ही NDA घारी के लिए तो दिर्बै नहीं ऑट न्य वैल अइड नहींडे में आइड न्य॥ल 12 पास होगे चले जाता है सियुबल में जाके ग्राज़ियोशन करता है यहाँ पे जो रहता है नच सहigkeit है उसके बाद जो C Certificate रहता है यहाँ पैं बीच सर्थिविट जैता है है सो C Certificate को लेकर, में लेरे वह दुबाराँ फाउच में आ जाता है चेससे120 के साथ अफिसर वगरह बन के वह दुबार में गाम उस्कूल से के पांच ऑंच मिल्ड्ड्ू स्कूल से लेकिजल्ड स्थी चेनलेट के ट्वल्ड स्टेइब अभी हमारा बॉट एक्जाम के जो बच्चे है, 10th और 12th का उनलों का तो प्रप्रेशन तो कर दिया था, बट कोविट के वज़े से हम उनलों को वापस बेज रहा है, मैंसमम बच्चे वापस जा चुका है, और कुछ लोग ट्रेन के चकर में, क्योंकि हमारे यहां पर मैंसमम बच्चे आता है, बिहार और यूपी साइट से, तो उनलों को जो जो लॉट जाना है, जो ट्रेन पर तो उनलों का टिकेट के वज़े से, एक और दो दिन आगे पीछ वापस जा चुका है, अब वह न गर Account, है बज़े साठी चाल रहा है, अबिछ मैंसमम बच्चे नाओ जा जाचका है, हमारे हमारे हमास तो चाठीन हो मथच्चे तर बच्चे पच्प बच्चों है, तो वह और 80-40 मैं इहहां है کो साठीन कि अरलों के mods हैं साठीन दोविप बच्चे हमारे यहां पर पहले रिटन एग्जामिशन होता है, उसके बाद इंडरवीव होता है, उसके बाद उसके बीडिकल होता है, यह सबी करने के बाद की बच्चे यहां पर अड्मिशन हमलता है, काफी कठें प्रोसेस से लिकल के आते हैं बच्चे, बिलकुल, आच्छ पुरा एक चोटा सा मिलिटरी ट्रेनिंग के तोर पे अगर इदर देता है तो उसको एंडी या नैरल अकैडमी जाके उतना महसूस नहीं होगा कि उसको ट्रेनिंग भूद कड़िन हो क्योंकि जितना भी कड़नाईयों से वह निगलता है तो आगे जाके उसको बिलकुल आसान हो जाता है और इसलिए वह अच्छा प्रोडेक्ट बनके निकल जाता है वही हमारे महीन उद्देश है और इवर नमरे बहुत सरे पुलिटीशन भी है हमारा उत्रप्रदेश के पुराना चीफ मिनिस्र है अगले श्यादर जी और वह यहां का अनिस्टूशन का प्रोडेक् उसके बाद महीन प्रदेश का जो महीन मिस्टर महीन को सिस्टूशन जी है वह भी यहां का प्रोडेक्ट है और बहुत सारे एक्षियन, यॉक्टर्स, आर्मी में, मैजर जनरल्स, ब्रिगेडियन, बहुत सारे अपूब है तो आमी नेवी एफोस में के अलावा जितना भी लोग जाता है वहां पर अपना पहचन बनाता है वो लोग यॉक्टों कि उपहचन बनाना सिखाता है प्रोडे कि हर बंदे एक यहां के निकल चाहते हैं उन्हों का पॉंफिडेंस लग अलगी होता है जब हम वह एक पुरा एक क्राउड में अगर पुरा एक ग्रूब में तुरंद आपको पता चलेगा कि ये एक military school का ये military training दिला हुआ एक बच्चा है क्योंकि उसकी जो ढाचा है वाकिंग करने का तरीका है चलने का तरीका जूसरों से बात करने का तरीका जो खुद का जो सेल्स डिसिप्लेन है ये हर चीज अलग दर्शा है क्योंकि वैसे ही हम यहां पर ट्रेनिंग दें कि अग्यूश दर्शे जा चुकिए है कभी अपन किस तरह आज थाओं कर रहे हैं अभी हम पुरा पूरा पूरा ओंलाइन का माध्यम से वासास चलाए है Carol 8. Online education चालए मंकि अमयरे जब जब जमम रही जुन होता जो जितना वर चाहब है वो ऐहां पर लहे और सेना ओंलाइन के मारी प्राज़। पूण कि जब वेकेशन हो तभी स्टाफ को जानिका यह क्योंकि एक बोलिंग शुल भी है और इंजीन पब्लिक स्कूल कॉन्फरेंस । एप सी का भी पार्ट है तो जितना भी सिर्णानिया स्कूल है, बेक बिलानी है। अजमयान का मावो है। में गुल्डन जुमली सेलिबरेट किया था उसमें हमारा में चीफ केस्ट था वो अग्लिष यादम जी थे उसमें अधेशा था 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 जी उत्तपरदेश का चीफ मिनिस्टर था और वो आय थे हैं यहां में और समान किया इस्टूशन का और हमको भी एक अच्छा उपर्शुनिटी बिलाता है कि हमारा ही स्टूडन हमारा ही एक कैड़क यहां से निकल के उचीफ इस्टूबन के दुबारा आता है बच्चों बच्छास जो वर्ष कंबली जो हने को समय थे और अकले 2022 में हमारा डायमेंड जूबली का प्लान चल रहा है अभी क्योंकि अभी गोविड के बचे से कैसे होगा प्लान ये वगरा हमको अप्रूवल लेना पड़ता है क्योंकि बहुत सारे रूल्स रूल्स और रगलिशन आ चुका है तो उसी के मध्यद नजर रखते हुए हम लोग अने प्लान करेंगे तो दायमेंड जूबली का भी उद्धेश है अभी 2022 में डायमेंड जूबली जब होगा तो उसका भी कुछ प्लान चल रहा है पुर्णागर नहीं हुआ तो आप जोट सुट्स बनाएंगे तो बिल्कुल कॉरोनागर नहीं है तो पूरा ताम जाम से पराने के कोशिश कर सकता है करने के बाद जूबद भी वो पूरा का पूरा कर पाएगा यह नहीं कर पाएगा वो भी थोड़ा सदिकत में है आची में मायोपोलेज व ही जोड़ा है वो सभी IPSC का जो पार्ट है इंडिन पॉब्लिक स्कूल पॉण्फ्टाइंस का तो उसी का साथ हमारे पांचों स्कूल इसमें भी भाग है ताकि हमको वी अच्छा ऊपडर्शन गेले उल्लों के साथ भी मिंडनलों के काम दनाने को सबसे पहले मैं दोलपोर के सभी लोगों को र्याम नवमी की और हिंदू नववश्य की शुपका मिनाई जयता हूं और हिंदू वर्ष लोसार पठतर का इस शुभारन पे कोरोना से बचके रहने का डेर्लाइन्स वड़ा आरका है उसी के मुताबिक हम उसको आगे बढ़ाना है और सब को एकबार और नववश्य का राम नवमी का हादिक बदाईया देता हूं कोविट के इस समय पे हम सही लहना और हमारा स्वास्था को अच्छा रखना हमारा करते हुए हैं और सब यह अच्छा कोविट का प्रोटापोल्स और डेडलाइन्स को पालन करते हुए त्योहार मनाएं और सुखी रहें जैहना तो आज के स्पेशल संडे में बस अतना ही बाकी की तमाम छोटी बड़ी ख़बरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए बीविया न्यूस दानिस्थान का मिश्टार